नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। देखिए, लगातार भारत जोड़ो यात्रा चल रही है और भारत जोड़ो यात्रा के बीच राहुल गांधी कोई मौका नहीं छोड़ते हैं कि bjp को ना घेरे। इसी वक्त आपको पता है संसद सत्र चल रहा है। संसद सत्र के चलने के साथ साथ आपने देखा चाइना के मुद्दे सामने आ रहे हैं और चाइना के मुद्दों के बीच आपको पता है pawan khera बहुत, अ, मशहूर है बोलने के लिए। उन्होंने साफ तौर पर यहाँ पर bjp की पोल खोल दी। उन्होंने कहा कि bjp और आरएसएस की मिलीभगत है जो आज चाइना के मुद्दे सामने आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि जब हम चाइना के मुद्दों को लेकर bjp के सामने जाते हैं तो नरेंद्र मोदी चुप्पी साध लेते हैं, कुछ बोलते ही नहीं। पहले आप इस वीडियो को देखिए जिसमें pawan khera आरएसएस और bjp की पोल खोल रहे हैं।
आपको बताया कि कैसे 59 ऐप्स पे पिछले राउंड में पाबंदी लगाई गई थी। आज गृह मंत्री बड़ी ऊंची ऊंची आवाज में कुछ हम पर आरोप लगा रहे थे। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि उन ऐप्स जिन पर पाबंदी लगाई थी उनसे भारतीय जनता पार्टी के कितने घनिष्ठ संबंध हैं। यूसी वेब मोबाइल, आप नोट करिए, बड़ा महत्वपूर्ण है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के चुनाव में जिन कंपनियों की सहायता ली थी उनमें से ये थी यूसी वेब मोबाइल। ये सेवाएं भारतीय जनता पार्टी ने ली और 2017 में इसी कंपनी पर भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया था कि ये भारतीयों का डेटा चुराकर चीन भेजती है, लेकिन 19 में इसी कंपनी को भारतीय जनता पार्टी ने इस्तेमाल किया। मजबूरी क्या थी प्रधानमंत्री जी की, हम नहीं जानते। दूसरी company share it technology, share IT या शेयर इट जो भी कहना चाहें, इसी कंपनी पर पाबंदी लगाई कि ये देश की संप्रभुता के लिए खतरा है। यही कंपनी भारतीय जनता पार्टी के चुनाव में पार्टनर बनकर भारत के चुनाव पर प्रभाव डालती है। हम भी पूरी रिसर्च करके बैठे हैं, गृह मंत्री जी को समझना चाहिए। हमारे राजीव गांधी फाउंडेशन के खाते पब्लिक डोमेन में हैं, सबके सामने हैं, कुछ छिपाने की बात नहीं है, सार्वजनिक हैं। आरएसएस के क्या संबंध हैं चीन की कम्युनिस्ट पार्टी से? आरएसएस का हक क्या बनता है? वो तो एक सांस्कृतिक संगठन है, गैर राजनीतिक संगठन है। क्यों बार-बार चीन के दरवाजे पर दस्तक देते हैं? क्यों चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के साथ पार्टनरशिप करते हैं? और जब भारतीय जनता पार्टी सत्ता में नहीं हो तब भी ये लोग मिलने जाते हैं। BJP legislators take lessons at school run by Communist Party of China, उनसे शिक्षित होने जाते थे। ये देख लीजिए साहब, ये है इनकी असलियत।
एक फाउंडेशन है जिसमें विदेश मंत्री के सुपुत्र काम करते हैं, बड़े अच्छे पद पर काम करते हैं। चीन के दूतावास ने उस फाउंडेशन को पैसे दिए, लगातार दिए, 2016 से लेकर लगातार देते आ रहे हैं। हमने तो यह आरोप नहीं लगाया साहब कि क्या विदेश मंत्री के सुपुत्र उस फाउंडेशन में हैं इसलिए यह पैसा दिया जा रहा है, इसका क्विड प्रो को क्या है, हमने ऐसे कोई आरोप नहीं लगाया, वो भी पब्लिक डोमेन में है। राजीव गांधी फाउंडेशन को अगर कोई पैसा दिया, वो इकोनॉमिक टाइज को कैसे इंप्रूव करना है उसकी स्टडी के लिए दिया, और फाउंडेशंस पूरे विश्व से लगातार अलग-अलग जगह से पैसे लेती हैं, सार्वजनिक पटल पे होता है वो। लेकिन इंडिया फाउंडेशन और विवेकानंद फाउंडेशन के चीन से क्या संबंध है उसका खुलासा कीजिए गृह मंत्री जी, अनुमति ले लीजिए डोभाल साहब की, बताइए क्या संबंध है डोभाल साहब के और उनके फाउंडेशन के चीन के साथ। और एक और बड़ा रोचक तथ्य है, भारतीय जनता पार्टी जब चीन की कम्युनिस्ट पार्टी से मिलने 14 लोग गए तो क्या तय हुआ? यह तय हुआ कि दोनों विश्व की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इनका अलायंस होना चाहिए और एक ग्लोबल पॉलिटिकल पार्टीज अलायंस बनना चाहिए। हमने तो नहीं कहा साहब ने क्या एमओयू साइन करके आए, क्योंकि हमें समझ है, हम समझते हैं कि जब पॉलिटिकल पार्टीज मिलती हैं तो चर्चा करती हैं, लोकतंत्र पे चर्चा करती हैं। हम सीखने नहीं गए थे, आप तो सीखने चले गए साहब, हमें शिक्षित करो। Communist party of China Bharatiya Janata party को शिक्षित करती है, बताइए इससे बड़ा रिश्ता क्या हो सकता है। और उदाहरण देते हैं, पीएम केयर फंड सार्वजनिक करिए, चीन की वो कौन-कौन सी कंपनियाँ हैं जिन्होंने पीएम केयर फंड में पैसा दिया और क्यों दिया, बताइए। एक और महत्वपूर्ण कंपनी डोंगफेंग, बड़ा महत्वपूर्ण नाम है, याद रखिएगा, जब हमारी सरकार आएगी तो ये नाम रोज हेडलाइन में होगा, ये मैं आपको आज बता देता हूँ। डोंगफेंग पे विश्व बैंक ने पाबंदी लगाई, यूरोप ने पाबंदी लगाई, पेंटागन ने पाबंदी लगाई। 2020 में जम्मू कश्मीर में स्मार्ट मीटर का कॉन्ट्रैक्ट डोंगफेंग को दे दिया हमारी सरकार ने। ब्लैकलिस्टेड कंपनी, चाइना की कंपनी। स्मार्ट मीटर का मतलब यह होता है कि जम्मू कश्मीर के तमाम नागरिकों का डेटा डोंगफेंग यानी कि चाइना के हाथ में आपने सुपुर्द कर दिया। बॉर्डर स्टेट जम्मू कश्मीर, डोंगफेंग से आपके क्या रिश्ते हैं, हम ये जानना चाहते हैं। क्या मजबूरी थी? विश्व बैंक ने पाबंदी लगाई, ब्लैकलिस्ट किया अमेरिका ने, ब्लैकलिस्ट किया यूरोप ने, और डोंगफेंग को एक महत्वपूर्ण बॉर्डर स्टेट का स्मार्ट मीटर का ठेका, माफ कीजिएगा, मोदी जी ने दिया। क्यों दिया? चलिए आइए गुजरात, धोलेरा में चलते हैं, आपको ले चलते हैं। धोलेरा में तैंतालीस हजार करोड़ के एमओयूज चीन की कंपनीज के साथ किसने साइन किए?
कोई कारण रहा होगा कि चीन का जो सरकारी अखबार है ग्लोबल टाइम्स, वो लिखता है कि मोदी जी हार नहीं जाए कहीं गुजरात। अगर मोदी जी गुजरात हार जाएंगे तो चीन को बड़ा नुकसान होगा। क्या नुकसान होगा चीन को, हम भी ये जानना चाहते हैं। ये जो गौरव गोगोई जी बता रहे थे 19 जून 2020 को दी गई क्लीन चिट चाइना को मोदी जी द्वारा, क्या ये राज इस क्लीन चिट का इन्हीं तमाम तथ्यों में तो नहीं छिपा हुआ? क्या ये राज धोलेरा में तो नहीं छिपा हुआ? क्या ये राज डोंगफैंग कंपनी में तो नहीं छिपा हुआ? या उन कंपनियों में जिनका share it technology, UC web mobile, Chinese companies जिन पर मोदी जी का चुनाव निर्भर करता है। हम देश की संप्रभुता, देश की सीमाओं के बारे में चिंतित हैं। 1962 में जब युद्ध हो रहा था चीन का, एक 36 वर्षीय सांसद जिसका नाम था अटल बिहारी वाजपेयी, चुनौती दी उन्होंने नेहरू जी को कि संसद का सत्र बुलाइए, हम डिबेट चाहते हैं। नेहरू जी।
तो देखा आपने इस वीडियो को, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग गया होगा कि चाइना, चाइना के क्या संबंध है, आरएसएस के क्या संबंध है और BJP-RSS के क्या संबंध है। क्या इन तीनों की मिलीभगत है? एक तरफ वो ये कह रहे हैं कि ऐप्स बंद करवाने की बात की थी लेकिन बंद नहीं हुए। वो ये भी कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी शांत क्यों रहते हैं, सवाल क्यों नहीं पूछते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि 40 मरते हैं, हम 400 मार देते, लेकिन खून खराचा क्यों? उन्होंने साफ तौर पर यह बात कही है कि नरेंद्र मोदी को अपने इतिहास को रचने से अच्छा है कि वो पहले देश का इतिहास रचें और देश को संभालें। आप pawan khera की बात से कितना सहमत है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही, देखते रहिए SPN9NEWS।